अभी हम लोग करने वाले हैं रिलायंस का option chain analysis और आपके सामने रिलायंस का option chain खुला हुआ है। तो चलिए फाइंड करते हैं कि इम्पोर्टेंट लेवल्स रिलायंस के ऊपर कौन से हैं। साइड में अगर आप देखें तो इस जगह 10,600 लॉट्स का Open Interest खड़ा दिखाई पड़ेगा और 322 लॉट्स का Open Interest एडिशन दिखाई पड़ेगा। यह है 2900 का स्ट्राइक। इसके नीचे आप देखें तो इस जगह आपको 21,600 का Open Interest खड़ा दिखेगा और स्ट्राइक है 3000 का। तो ये दो स्ट्राइक है जिसपे आपको मैक्सिमम Open Interest बिल्ड होते हुए दिखाई पड़े हैं। तो ये हमारे लिए मेजर रेसिस्टेंस का काम कर सकते हैं। दूसरी तरफ सपोर्ट देखेंगे तो इस जगह 61,035 लॉट्स का Open Interest आपको इस जगह खड़ा दिखेगा, स्ट्राइक है 2800 का। और इसके नीचे जगह देखिए 3700 लॉट्स का Open Interest आपको दिखेगा, 2700 का स्ट्राइक है। और इसके नीचे अगर आप देखेंगे तो उतना बढ़िया आपको कोई सपोर्ट या Open Interest नहीं दिखेगा इस जगह, हालांकि दिखेगा 2600 के लेवल पे, लेकिन उससे कहीं ज़्यादा Open Interest आपको यहाँ मिलेगा, जो लेवल है 2707 का, जहाँ आपको 2880 के आसपास का Open Interest खड़ा दिखाई पड़ेगा। तो मेजर जो सपोर्ट दिखाई पड़ रहा है रिलायंस के ऊपर वो 2800 का दिखाई पड़ रहा है, 2707 और 2700 का, ये तीन लेवल है जो रिलायंस के ऊपर सपोर्ट का काम करते हुए नजर आएंगे। 2800 का लेवल रिलायंस के लिए मेक और ब्रेक लेवल है, क्योंकि कॉल साइड में देखिए करीब साढ़े सात हजार लॉट्स का Open Interest खड़ा दिखेगा और पुट साइड में भी 6100 लॉट्स का Open Interest आपको खड़ा दिखेगा। मतलब ये वह लेवल है जिसपे बुल्स और बेयर्स फाइट कर रहे हैं और दोनों इस लेवल को बहुत आसानी से छोड़ना नहीं चाहते हैं। रिलायंस का जो ट्रेडिंग रेंज फिलहाल दिखाई पड़ता है वो है 2700 से 3000 का ट्रेडिंग रेंज दिखाई पड़ता है, 2700 से 3000 का। 2800 के ऊपर टिकना शुरू होगा तो यहाँ के कॉल राइटर्स में हमें शॉर्ट कवरिंग देखने को मिलेगी, फिर यह 2900 के लेवल की तरफ बढ़ेगा। अगर 2900 के लेवल के ऊपर टिकना शुरू हुआ तो फिर 2950 और 3000 के लेवल भी आपको इस पे देखने को मिल सकते हैं। लेकिन रिलायंस अगर 2800 के नीचे टिकना शुरू हुआ तो 2707 और उसके बाद 2700 के लेवल देखने को मिलेंगे। देखिए पैनिक कब होगा रिलायंस पे, जब ये 2700 का लेवल नीचे की तरफ ब्रेक करेगा तो नीचे हमें बाकी बड़े लेवल देखने को मिल सकते हैं। ऑप्शन सेंटीमेंट देखेंगे तो आपको रिलायंस के ऊपर कॉल राइटिंग जबरदस्त होते हुए दिखाई पड़ेगी और पुट बाइंग भी होते हुए दिखाई पड़ रहा है। अगर आप वीडियो यहाँ तक देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए।
रिलायंस के फ्यूचर OI बिल्डअप पे देखेंगे तो आज आपको शॉर्ट बिल्डअप होते हुए दिखाई पड़ेगा। मामूली सा आपका open interest ऊपर की तरफ गया है और पौने एक परसेंट का प्राइस नीचे की तरफ डाउन गया है। दूसरी तरफ अगर देखेंगे पाँच दिनों को कंबाइन करके मीडियम टर्म का व्यू, तो वहाँ भी आपको शॉर्ट बिल्डअप होते हुए दिखाई पड़ेगा। चार परसेंट का open interest ऊपर गया है और करीब दो परसेंट प्राइस नीचे की तरफ गया है। मतलब थोड़ी वीकनेस हमें शॉर्ट टर्म पे भी दिख रही है और मीडियम टर्म में भी देखने को मिल रहा है। डिस्क्रिप्शन में Demat account ओपनिंग के लिंक मिलेंगे, आप उन लिंक से अकाउंट ओपन करके हमारे चैनल को सपोर्ट जरूर करें। रिलायंस का OI बिल्डअप आप देखेंगे तो आपको कॉल राइटर्स यहाँ पे दिखेंगे, थोड़ी अनवाइंडिंग भी दिखेगी कॉल में और पुट बायर्स दिखेंगे और पुट में शॉर्ट कवरिंग दिखेगी। मतलब थोड़ा पैनिक दिखा है पुट राइटर्स के अंदर। तो यह ट्रेंड साइकिल और OI बिल्डअप आपको थोड़ी सी कमजोरी दिखा रहा है रिलायंस के ऊपर, लेकिन रिलायंस के ऊपर जो रियल कमजोरी होगी वो सत्ताईस सौ के नीचे होगी। और किसी भी तरह से रिलायंस अगर अट्ठाईस सौ के ऊपर बंद होता है या टिकना शुरू करेगा तो इस पे फिर से हमें तेजी के मूव देखने को मिलेंगे। कमेंट में बताइए कि आपको रिलायंस पे क्या लग रहा है।